हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Gyan guru academy पे। बच्चों, जैसा कि आपको पता है, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद बोर्ड ने हाल ही में अपने सिलेबस को थर्टी परसेंटेज रिड्यूस कर दिया था। तो उसमें class 10th का कितना सब्जेक्ट, सॉरी, class 10th में जो सिलेबस आपका रिड्यूस कर दिया गया है बच्चों, वह कुछ इस प्रकार से है। तो हम बात करते हैं गुजराती सब्जेक्ट की, और गुजराती में देखते हैं कि वह कौन सा सिलेबस है जो इस साल के उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद बोर्ड ने आपके सिलेबस से हटा दिया है। तो आइए देर न करते हुए देखते हैं। class 10th, कोविड महामारी के कारण शैक्षणिक सत्र 2021-22 में विद्यालयों में समय से पठन पाठन का कार्य न हो पाने की स्थिति में सम्यक विचारोपरांत विषय विशेषज्ञों की समिति द्वारा निम्न निम्नवत 30% पाठ्यक्रम कम किए जाने की अनुशंसा की गई है। तो उस अनुशंसा में जो गद्य का पाठ बच्चों, वहाँ से हम लोग देखते हैं जो आपका चैप्टर नंबर 3 है थिंगाटून, जिसके लेखक हैं सुरेश जोशी, ये इस साल के आपके के उसमें बोर्ड एग्जाम में नहीं आने वाला है। फिर गद्य हेतु जो पांचवा चैप्टर है बी लघु कथा, इसके जो लेखक हैं मोहन लाल पटेल, यह भी इस साल के बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। और जो गद्य का पार्ट है पार्ट 9, ठीक है, भंकारा, जिसके लेखक हैं चंद्रावर, इससे भी आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिलने वाले हैं बच्चों। बात करते हैं पद्य हेतु, तो पद्य में जो चैप्टर नंबर 5 है चेली चकेरी, ठीक है, जिसके लेखक हैं मेधानी, यहाँ से भी आपको कोई क्वेश्चन देखने को नहीं मिलने वाला है, क्योंकि यह भी उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद बोर्ड ने आपके सिलेबस को जो कम किया है उसमें इसको भी कम कर दिया गया है। फिर है पद्य का चैप्टर नंबर 7 जो है मन, जिसको लिखा है निरंजन भगत ने, यह भी आपके सिलेबस से रिड्यूस कर दिया गया है। आगे की तरफ बात करते हैं, देखते हैं सहायक पुस्तक जो स्व अध्याय है, जो आपको स्वयं पढ़नी पड़ती है, इसमें है फख्ता पंदार मिनित, ये है विभूति शाह की, ये भी आपसे इस साल के बोर्ड एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलने वाले हैं। तो अभी तक मैंने आपको बताया है कि वह जो 30% पार्ट जो कट गया है आपके सिलेबस से रिड्यूस कर दिया गया है, वो बता दिया है कि गद्य से थिंगाटुन जो सुरेश जोशी साहब का लिखा हुआ है वो नहीं आने वाला है, बी लघु कथा मोहनलाल चंद पटेल से और भनकारा चंद्रावर से, ठीक है। फिर इसके बाद पद्य हेतु चेली चकेरी से जो मेधानी है, और सातवां है मन जो को लिखा था निरंजन भगत ने, और जो आपकी सहायक पुस्तक है फख्ता पंदार मिनीत जिसके लेखक है विभूति शाह, यहाँ से आप भी आपको क्वेश्चन देखने को नहीं मिलने वाला है। तो आइए हम लोग देखते हैं कि वह कौन सा निम्नोक्त 70% पार्ट है जिससे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे।
तो सबसे पहले तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि जो आपकी गुजराती का जो पेपर होता है वह पूरे के पूरे सौ अंकों का होता है, जिसमें सत्तर अंक आपको लिखित परीक्षा में दिए जाते हैं, ठीक है, और तीस अंकों का विद्यालय प्रोजेक्ट की तरफ से आपको दिए जाते हैं। टोटल मिला के यह प्रश्न पत्र हो जाता है पूरे के पूरे सौ नंबर का। तो इसमें जो पहला भाग है जिसे भाग अ बोल रहे हैं, यह पैंतीस अंकों का आएगा। आपको देखिएगा बच्चों, पैंतीस अंकों का आएगा, जिसमें से व्याकरण पंद्रह अंकों का और उस पंद्रह अंकों में वचन का परिवर्तन जो है वह है आपका पाँच अंकों का। दूसरा है बच्चों लिंग परिवर्तन, इससे भी आपके पाँच अंक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और जो तीसरा ग है वाक्य शुद्धि, यहाँ से भी आपको पाँच अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। इस प्रकार से आपको पंद्रह अंक यहाँ से दे दिए जाते हैं। और जो पार्ट टू है रचना, यहाँ आपको निबंध लेखन और इस निबंध लेखन में भावनात्मक और वर्णनात्मक होना चाहिए अथवा दी गई रूपरेखा के आधार पर कहानी का विकास करना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, और ये है आपका दस नंबर का, ठीक है। इसके बाद पत्र लेखन है और इस पत्र लेखन में व्यक्तिगत पत्र लेखन हो सकता है, कार्यालय संबंधी या संपादन संबंधी पत्र लेखन हो सकता है, जो कि पाँच अंक का है। तो इस प्रकार से निबंध लेखन और पत्र लेखन भी मिलाकर आपको पंद्रह अंक दिए जाते हैं। बात करते हैं अपठित गद्य खंड की, तो यहाँ पर देखिएगा जो भाग बी है यह भी आपको बच्चों थर्टी फाइव मार्क्स का है। कितने अंकों का है बच्चों? पैंतीस अंकों का है। और यह जो गद्य है पाठ्य पुस्तक पर आधारित लघु प्रश्न, ठीक है, मतलब आपके पाठ्य पुस्तक में जो भी लघु प्रश्न दिए गए हैं वह आने वाले हैं और वह आने वाले हैं पंद्रह अंकों के बच्चों, देखेंगे आप पंद्रह अंकों के। फिर इसके बाद है पद्य सहित पद्य संदर्भ सहित व्याख्या तथा निर्धारित पुस्तक की कविताओं की समीक्षा, ये भी आपको करना है और ये है आपके टेंथ मार्क का। कितने अंकों का है बच्चों? दस अंकों का है। और तीसरा है सहायक पुस्तक जो स्व अध्ययन किया गया है और यहाँ से आपको आने वाले हैं दस अंक। और इसमें सबसे पहले जो बच्चों वो है आपकी कविता और इसके बाद गद्य सामान्य अवलोकनात्मक समीक्षा और इसके बाद केंद्रीय भाव तथा चरित्र चित्रण, ठीक है। जो निर्धारित पुस्तकें हैं वह कौन कौन सी है जहाँ से आपको ये पाठ्य पुस्तक में देखने को मिलेगा, तो देखिएगा जो निर्धारित पाठ्य पुस्तकें हैं बच्चों, आप बहुत इस पर कंफ्यूज रखें सर बुक कौन सी लें, तो जो गुजराती वचन माला दसवीं कक्षा है तो जो प्रकाशन है वन नाइन्टी नाइन, ठीक है। इसके बाद गुजरात राज्यशाला पुस्तक माला पुरानी विधानसभा सेक्टर सात गांधीनगर द्वारा जो प्रकाशित है बच्चों, उन्हीं से आपको यह देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके बाद कहा जा रहा है कि गद्य निम्नां निम्नांकित पाठ पढ़ने होंगे, कौन कौन से? जूमो मिस्त्री का धूमकेतु बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, पढ़ना ही होगा, और लोहिनी सगई, ठीक है, पेठली कार्य से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी ही होंगी, ठीक।
और इसके आगे देखते हैं श्रुतियनी, श्रुतियनी, ठीक है, सोबक्सी, पृथ्वी बल्लभ खेदंकी, के मुंशी और सत्य आने अहिंसा महात्मा गांधी का, ठीक है। म्याहना नु काव्य कलेकर का पढ़ना होगा। फिर इसके बाद पद्य निम्नांकित कविताएं पढ़नी होगी, जो है भजरे भजन तनु, ठीक है, नरसिंह मेहता, चंपा अक्सी की और हवाई सखी दयाराम, ठीक है, मेहा मानून संबोधन कांता की और उनको चाहू मनसुखलाल ज्वेलरी की। और इसके बाद जो सहायक पुस्तक है आपकी, जिसको हम लोग कहते हैं स्व अध्याय या अपठित, ठीक है, उससे भी आपको निम्न प्रश्न देखने को मिलने वाले हैं। तो आइए देखते हैं। इसमें आपको अगागी न अनुभव रमन भाई निम्न कथा मिलने वाली है। फिर महादेव भाई नीदियारी जो महादेव देसाई ने लिखी थी, वहाँ से आपको प्रश्न मिलने वाला है। एक एकरार, ठीक है, इंदुलाल याज्ञनिक से मिलने वाली है। और निम्न कविताएँ पढ़नी होंगी जो इस प्रकार से हैं कि स्मृति भवन पन्ना नायकी, ठीक है, मसुजा रोको बाबू रे और श्याम साधु से पढ़नी होंगी। तो ये है बच्चों आपका पूरा कंप्लीट सिलेबस जो आप लोगों के बोर्ड एग्जाम 2021-22 में आने वाला है, ठीक है। तो ये आपका गुजराती है class 10th का। मैं एक बार फिर से बता दूं कि 70 अंकों की लिखित परीक्षा होती है और 30 अंक आपको प्रोजेक्ट कार्य पे दिए जाते हैं, जिसमें देखिएगा बच्चों व्याकरण आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपसे 30% पूछे जाएंगे। और पार्ट बी में जो आपकी गद्य और पद्य पुस्तक है बच्चों, यहाँ से भी 35 प्रश्न आप मतलब 35 अंक के ही प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट हमने आपको बता दिया है कि क्या कटा हुआ है और क्या आने वाला है। तो इस प्रकार से गुजराती का जो भी सिलेबस हमने पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो चलिए बच्चों मिलते हैं हम अगली क्लास में। और हाँ, जाते हैं हम आपसे बस इतना सा दरख्वास्त करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे, ठीक है, कि अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, क्योंकि आने वाले जो भी नोटिफिकेशन होंगे सबसे पहले आप तक पहुंच जाए, क्योंकि हमारे चैनल पर दिए गए जितनी भी जानकारी होती है बच्चों वो बिल्कुल सटीक होती हैं। आपको किसी भी प्रकार की कोई भी भ्रामक न्यूज़ आपको नहीं दी जाती है हमारे चैनल पर। तो जेन्युइन न्यूज़ पाने के लिए, जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, आपके फ्यूचर के लिए इंपॉर्टेंट हो, तो हमारे चैनल को बिल्कुल बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बस इन्हीं शब्दों के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।